तक्षा बारवी के जीविज्ञान की क्लास में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं बच्चो और बच्चो पीविएस वीडियो में हमने अपना लेसन बन रिप्रोडेक्शन इन आर्गनिजिम्स अर्था जीवों में जनन का अध्यन किया था साथ ही साथ इसके हमने इं प्रश्णों को इस वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे आप से तो इसके पहले क्रम में हम आपके MCQ जो हैं उनके बारे में हम अध्यन करेंगे तो बहु विकल्पी प्रश्णुत्तर को आज हम अध्यन करने जा रहे हैं चलिए चलते हैं बहु बहु विकल्पी प्रश्णुत्त्तर तो पहला प्रश्ण देखते हैं बश्चो के निमनलिकेज अंगों मैंसे कौन सा का लिए तरवाधिक अन्कूल हें हम सब जानते हैं का लिख घ्र ग्रजनन के अ्टरर में हम चलो होते हैं लिए तरवाधिक जो बहुत चॉमनली हम उनको यूज करते हैं यह हमारा नीट को नीट का क्वेश्चन है एक्जाम में आया था यह क्वेश्चन इसका सही आप्शन है भी तना दूसरा देखते हैं प्रशन करमांग दो शकरकन दिवम दहेलिया में काईग जनन होता है अर्थाथ इसमें हमने पढ़ चुके हैं यहा अर्श रिप्रोडूक्शन का एक पार्ट है तो उससमें शकरकन्द प्रजनन होता है वह मैं जड़ों द्वारा तहीं जival क्या है ह्सी जогоं प्रवटार उसलिफ आ जड़ों द्वारा मैं आपेलिया में प्रवरद्वारविणब दिवर्टरह समझज है कि प्रस्णा आप से क्या डिमांड कर रहा है कभी-कभी हम कुछ भी सोच के कैसे भी आंसर बच्चे-गड़वड़ी में तरके आ जाते हैं तो यहां पूछ रहा है निमने में कृतिम काई प्रवर्धन संभा है आलू में अचूबर में आम में और प्याज में यह तो हम सब है आंसर आसपरेगर्गज अगेव काय सेंथिम और ब्रायो फिलम हमने ब्रायो फिलम की पत्ति के इस्ट्रक्टर को पढ़ा ता उस समय देखा था कि इसकी पत्ति की घृक्श होती है वहां पर क्या होते हैं प्लांस नय ऊगाते हैं तो यहां प्रांस अब जाएगा डी व् सजीव प्रजक प्राणी है कच्छुआ अस्तिल मचली गुण्यन तक्षी या वेल मचली इसमें आंसर है डी वेल मचली परिशें Uza come on 6 सब क्लों के लक्षणौ से मैच हो रहा हैं उप्रियूक्त सभी सलिये देखते है next ов कि शिशू और को जन्म देने वाले प्राणी कहलाते है मैंने आपको बताया था कि जो क्या करते हैं? शिशु को जन्म देते हैं, उनको कहते हैं सजीव प्रजक्ता, यहां पर आंसर आजाएगा A, सजीव प्रजक्ता. प्रश्नित्य आमांग 8 देखें, युगमणज में गुणशूत्र के सैठ होते हैं, योगमनज यहां योगमज नहीं बिलकुल ध्यान देना है अपनको तो योगमनज में हमेशा दो सेट हो जाएंगे क्योंकि दो युगमद के गुण सूत्र मिर जाएंगे तो यहां सही आंसर हो जाएगा 2x अ आप देखते हैं llexus मैं प्रश्निक मांग 9 अलू का काईक प्रबर्धन किया जाता है अथा कंदध्वार तो सही आंसर है ड कंदध्वारा प्रश्ने क्रमा आधस निम्न लिखित मैं अंद क्रज़क अर्ठात ओभीडरी चौन है चमगादर चमगादर वेल पैंग्विन या अमीवा यहां पर सही आंसर है सी पैंग्विन चलिए रेखते हैं नेक्स्ट रेक्ट स्थानों की पूर्टी कीजिए पहला देखें हुम पौधों में जननांग खाली स्थान प्रवस्था के अंतमित विखसित होते हैं यहां पर काय कवस्था के दौरान पैदा अंतमित होते हैं आंसर तीन केले तथा गुलाब में खाली स्थान नहीं बनते हैं अताएन में जनन केवल खाली स्थान से होता है तो आंसर रुजाय का केले तथा गुलाब में बीज नहीं बनते हैं और इसमें जनन केवल स्थाइक विदियों से होता है चौथा प्ताणियों में जननांग खाली स्थान अवस्था में विभेडित हो जाते हैं आंसर देखिए पाचवा तलावों में आई कोर्नियां खाली स्थान की सहायता से विद्धी करता है आंसर है भूस तारिका छटवा गुडन की दर खाली स्थान जनन की अपेक्षा खाली स्थान जनन में अधिक होती है तो हमें मालूम है कि गुडन की दर लेंगिक जनन से ज्यादा आलेंगिक जनन में अधिक होती है क्यों की पूर्ती कीजिए पहला है पौधों में जननांग खाली स्थान प्रावस्था के अंत में विख्सित होते हैं तो आंसर रहा आपका कैट तवस्था दूसरा है एंजियो दा गुलाब में बीज नहीं बनते हैं अता अधा इंद में जणन केवल काइक विधियों से होता है चौथा ताणियों की जलनांग कालिस्थान अवस्था में बिवेदित हो जाते हैं है नुड़ा वस्तर 5 चा लावों में को είναι या जल पॉम्डी खाली स्भाटी कर्तिव 스icional की सहायते से व्रिद्धी करती है अंशर वून की दण शैंज सखाउली स्थाम जयनन में अधिक होती है आंशरила की दर लेंगिग जयाअकी आपक्षा आलेंगिक जयनन में अधिक होती है चलिए अगले प्रश्म को वह है सही जोड़ी बनाईए आपको मैसदा कॉलम देते हैं उसमें आपको सही आंशर से मिक्स करना रहता है तो पहला है पक्षी पक्षी की सही जोड़ी है अंड पजक अठ्था जो बख्षी होते हैं वह भी पेरस होते हैं दूसरा ह मदचक उस्ट्रस शाइकल किसमें आपको बताए था मखाय में पाया जाता है तीसरा केचुवव है उसके वह क्या है उभैलिंगी है कि चोथा अंडाशय भित्ति पलवित्ति ती अंडाशय भित्ति on G5 75 А!", थरिंदे अंदाशय चटवा बीज आंसर हो जाएगा सुसुप्त पादप कहलाता है नहीं बीज में जो प्लांट्स रहते हैं वो सुप्त आवस्ता में रहते हैं फेब्रेलल कंडीशन में यह फिर से ग्रो हो जाते हैं अब हम करेंगे एक शब्द में उत्तर दीजिए अलेंगिक प्रजणन के फलसरूप उत्पन एक जन की संद्चना एबन मनुवांशित गुणों में समान संतती को कहते हैं क्लोन आंसर दूसरा जूसपोर द्वारा प्रजणन करने वाले एक शैवाल का नाम लिखिए क्ले माइ चौथा कशाबिका युक्तवी जानुओं को क्या कहते हैं जूसपोर कहते हैं पाचवा अजूबा की पत्तियों में कौन सी कलिकाओं के द्वारा वर्धी प्रजणन होता है वांसर है आप स्थानिक कलिका चलिए नेक्स कॉश्चन प्रश्ण करमांग एक जीवन अगधी से क्या ताथ पर है मैंने आपको समझाया था प्रत्यक जीव से जन में से उसकी प्राकृतिक मत्यु तक का जो काल होता है उस जीव की जीवन अवधी होती है प्रश्ण करमांग दो लिशेचन को परिभाशिक कीजिए उत्तर वह प्रक्रिया जिसमें नर्व अमादा युगमत सनलेयत होकर द्विगुनित युगमनज बनाते हैं लिशेचन कहलाती है तीसरा क्लोन किसे कहते हैं एक ही जनक से उत्पन आकार की वा आनुवांशिक रूप से समान जीव क्लोन कहलाते हैं इनको बहुत अच्छे से आपको याद करना है प्रश्ण करमांग चार एक ऐसे जी दिएए ड्वारा होता है यहां प्रशिन द्वाजीन फिन पौधों में होताम से था यूट जिसमें अनुप्रस्त जविभाजन होता है overhead लूपohudh已经 तुसका अंसर है पेरा मीशियम नेक्स स्लाइट देखते हैं प्रश्न करमांग साथ व्रद्धा आवस्था या सेंजेस फेस का क्या माप धंड है उस्तर प्रजनन की आयू की समाप्ती को जीनिता या व्रद्धा आवस्था के नाम से जाना जाता है प्रश्न करमांग आठ लिंदाश्रही के उदाहरण हैं तो बच्चों यह थे आपके अब्जेक्टिव टाइप के और लगुत्री प्रश्नों के प्रश्नुत्तर इनको आप नोट्बुक में अच्छे से नोट करिए और अच्छे से लर्न करिए थैंक्यू बच्चों